नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी बच्चों के MD Classes के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सभी के सामने एक बड़ी बेहतरीन आज शॉर्ट लेकर आ चुके हैं जिसमें बड़ा प्रॉब्लम होता है बच्चों को। आपको पता है कि हमारे अर्थमेटिक में एक ऐसा चैप्टर है जिसमें फॉर्मूले आपके पास देखने को मिलते हैं, वो है सीआई का चैप्टर, यानी कि Compound Interest चक्रवृद्धि ब्याज का चैप्टर। इसमें हम लोगों ने फॉर्मूले देखे होंगे। जैसे आपसे कभी भी सीआई का क्वेश्चन पूछा जाता है तो मैक्सिमम आपने देखा होगा कि हर टीचर अगर आपसे ये जरूर कहते हैं कि भाई ये फॉर्मूला आप कभी भी मत लगाना, अदरवाइज आपका मामला जो है वो फंस जाएगा। क्योंकि एक तो कई सारे बच्चों को ये फॉर्मूला याद ही नहीं हो पाता कि ये फॉर्मूला हमें याद कैसे करें, और दूसरा अगर फॉर्मूला याद भी हो गया तो हम इस फॉर्मूले पे क्वेश्चंस लगाएँगे कैसे, क्या हम पावर निकाल पाएँगे, आर ऐसे रख पाएँगे, कुछ भी कर पाएँगे, तो बड़ा मुश्किल और बड़ा कॉम्प्लिकेटेड और कैलकुलेटिव हमारे पास हो जाता है। इसके अलावा एक दूसरा तरीका जो मैंने आपको पढ़ा रखा है, एसजी मेथड का तरीका, one of the best method आपके लिए, जबरदस्त तरीके से वहाँ से भी आप सीआई के क्वेश्चंस को लगा सकते हैं। तीसरा मेथड जो मैक्सिमम बच्चा यूज करता है वो है ट्री वाला मेथड। ये भी काफी कामगर जो है वो मेथड है और यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चन आपके चुटकियों में सॉल्व होते रहते हैं। लेकिन आज हम एक ऐसा अद्भुत तरीका आपके सामने लेकर आ रहे हैं कि आप क्वेश्चंस को जल्दी से जल्दी सॉल्व कर पाओगे, विद कॉन्फिडेंस सॉल्व कर पाओगे, कैलकुलेशन को कम कर पाओगे और चीजें और ज्यादा बेहतर समझ पाएँगे। लेकिन वहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, बस थोड़ी सी चीज ध्यान रखनी पड़ेगी। क्या वो चीज है वो आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो अगर आप चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकॉन पे जरूर क्लिक करिएगा ताकि आपको हर पल पल की अपडेट देखने को मिलते रहे और इसी तरीके से शॉर्ट ट्रिक्स की बेहतरीन वीडियो आपके सामने देखने को आते रहेगी। अब हमें बेसिकली क्या चीज याद रखना उस चीज को जरा समझिएगा। कभी भी अगर आपको सीआई निकालना है यानी कि Compound Interest निकालना है तो दो साल और तीन साल का बड़ा इजीली निकाल सकते हैं। वो क्या है कि दो साल के लिए जो आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है वो है दो और एक का अनुपात, और तीन साल के लिए जो आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है वो है तीन तीन और एक का अनुपात। खत्म हो चुका है, कुछ भी नहीं करना, यहीं पे आपका सीआई पूरी तरीके से खत्म हो चुका। लेकिन यार ये है क्या, इसका हम यूज कैसे करेंगे, हम कैसे समझ पाएँगे कि सर दो एक क्या है, तीन तीन एक क्या, क्या ये आंसर है? नहीं भैया, ये आंसर नहीं है। अब इस पे क्वेश्चन जरा देखो कि कैसे सॉल्व कर पाओगे, जरा समझिएगा। सबसे पहले मैंने आपके लिए एक बेसिक सा क्वेश्चन रखा जो पेपर में लगातार आता रहता है। क्या कहता है क्वेश्चन, दस हजार रुपए आपके पास प्रिंसिपल है, दस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है, दो साल के लिए सीआई कितना आएगा। अब आप लोगों ने एसजी मेथड पढ़ा होगा या ट्री मेथड पढ़ा होगा तो ये क्वेश्चन बहुत तोप नहीं है कि जो आप नहीं कर पाओगे, आसानी से ये क्वेश्चंस कर ले जाओगे, एकदम इजीली तरीके से ये क्वेश्चंस कर ले जाएँगे। तो वही आपको इस क्वेश्चन में समझना है कि हम एसजी मेथड से डायरेक्ट इसका 21% निकाल सकते हैं और हम डायरेक्टली बोल सकते हैं कि सर हमारे पास इक्कीस सौ रुपए, दो सौ दस रुपए हमारे पास Compound Interest आएगा। लेकिन हम दूसरा मेथड हमने क्या बताया था कि अगर समय दो साल का होगा तो हम दो और एक का अनुपात निकाल लेते हैं, वही आंसर होता है। मतलब दस हजार का पहले आप दस प्रतिशत निकालोगे तो एक हजार आएगा, फिर एक हजार का भी दस परसेंट निकालोगे तो सौ आ जाएगा। खत्म हो गया क्वेश्चन। इसका इससे मल्टीप्लाई करिए, इसका इससे मल्टीप्लाई करिए, एक हजार का दो में मल्टीप्लाई करोगे दो हजार और इसका सौ में करोगे तो कुल मिला के आंसर इक्कीस सौ आ जाएगा। क्या आपको कुछ भी करने की आवश्यकता पड़ी? अरे बोलो हाँ या ना।
मजा आया कि नहीं आया? इसका 10 परसेंट मैम हम 10 को निकाल रहे हैं क्योंकि 10 यहाँ पे हमारे पास रेट ऑफ इंटरेस्ट है, तो इसका 10, इसका 10, क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। मन में सोचोगे क्या इतनी सारी शॉर्टिक्स हम याद कर सकते हैं क्या? हमने कहा शॉर्टिक्स याद क्यों करोगे यार, आपको क्वेश्चंस मिले क्वेश्चंस इस पे लगाना शुरू करो ना। शॉर्टिक्स याद करते रह जाओगे तब तो बढ़ोतरी आ जाएगी और पेपर में क्वेश्चन निकल जाएंगे, शॉर्टिक्स भी नहीं याद होगा। हम प्रैक्टिस करेंगे शॉर्टिक्स का, हमें अपने आप चीजें यहाँ पे रिमाइंड हो जाएंगी, हम अपने आप चीजें कर पाएंगे। जैसे अगला क्वेश्चन जरा देखिए क्या कहता है। हम अभी भी दो साल का ही देख रहे हैं, पंद्रह हजार रुपए मेरे पास प्रिंसिपल है, बीस परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट है। सर दो हजार दो, दो साल के लिए क्या करते हैं? हमने कहा बच्चा कुछ नहीं करते, दो और एक का अनुपात ले लेते, क्वेश्चन समाप्त हो जाता है। पंद्रह सौ का बीस परसेंट निकालोगे तो पंद्रह दूनी तीस यानी कि तीन हजार रुपए आएगा। फिर इसका बीस परसेंट निकालोगे तीन दूनी छह यानी कि छह सौ रुपए आएगा। खत्म क्वेश्चन। इसका इससे मल्टीप्लाई, इसका इससे मल्टीप्लाई, तीन दूनी छह हजार प्लस छह छह सौ एक छह सौ, तो फाइनल आंसर आ गया आपके पास छाछठ सौ। क्या सभी का आंसर आया कि नहीं आया? अब आपके मन में एक बात यह भी आ जाएगी, यानी कि सर अगर तीन साल का होता तो आप तीन तीन और एक अनुपात निकालते निकालते ना, यानी जो संख्या आती तीन का तीन का एक में मल्टीप्लाई करता है आंसर, तो हमने कहा बिल्कुल सही बात है भाई, वही करते। अब मन में एक और बात आई कि सर ये तो आसान क्वेश्चन था गुरु, ये तो चलो आपने निकाल दिया, मान लो कि हमारे पास rate of interest mix fraction में आ जाए, अब इस क्वेश्चन को यार कैसे कर पाओगे? क्या इस क्वेश्चन के लिए भी दो साल कह रहा है तो दो और एक का अनुपात लगा सकते हैं क्या? हमने कहा अगर शॉर्ट में बताया मेथड तो हर जगह लगा सकते हो यार, बस आपको लगाना चाहिए, आपको कैलकुलेशन का तरीका पता होना चाहिए। सोलह दो बट्टे तीन मतलब होता है पचास बट्टे तीन, और परसेंटेज का मतलब एक बट्टे सौ। पचास से सौ काटोगे नीचे दो आ जाएगा, तीन का मल्टीप्लाई करोगे एक बट्टे छह लिखा है, इसका मतलब डायरेक्ट। तो बारह हजार का पहले एक बट्टे छह निकालोगे तो छह दूनी बारह यानी कि दो हजार आएगा। फिर इसका एक बट्टे छह निकालोगे तो बड़ा कैलकुलेशन नहीं है कि आप एकदम डर जाओ कि अरे यार कैसे करेंगे, छह तिक अट्ठारह, छह तिक अट्ठारह, छह तिक अट्ठारह कटेगा नहीं, ऐसे आंसर आएगा, खत्म हो गया क्वेश्चन। इसका इससे मल्टीप्लाई, इसका इससे मल्टीप्लाई, दो हजार दूना चार हजार, और इसका एक में ही करोगे तो तीन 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 पॉइंट तीन चार यानी चार हजार तीन सौ तैतीस पॉइंट थ्री फोर। क्या सबके कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाए या नहीं हो पाए? क्या हर बच्चा ये बात समझ पाया कि अगर दो साल के लिए मेरे पास Compound Interest पूछा जाएगा तो मैं इस क्वेश्चंस को दो और एक के अनुपात में कैसे धज्जी उड़ा दूंगा? क्या सभी को समझ में आया? तो भाई जब दो साल समझ में आ गया तो तीन साल कौन से खेत की मूली है? अरे बोलो अनुपात क्या रखना है? तीन तीन एक रखना है। भैया बीस हजार रुपए है दस परसेंट, तो बीस हजार का दस परसेंट कितना आएगा? दो हजार। इसका भी दस परसेंट कितना आएगा? दो सौ। इसका भी दस परसेंट कितना आएगा? बीस। खत्म क्वेश्चन। इसका इससे मल्टीप्लाई, इसका इससे मल्टीप्लाई और इसका इसके मल्टीप्लाई, दो तिहाई छह हजार, दो तिहाई छह सौ बीस एकन्नम बीस, छह हजार छह सौ बीस। क्या यही आंसर आया था आपका कि नहीं आया था? खत्म हो चुका, समझ पाए? अच्छा ठीक है, अब सबको समझ पाए हो, इसका मतलब एक क्वेश्चन होमवर्क तो बनता है गुरु। आओ जरा बताओ मुझे। हमने कहा अगर प्रिंसिपल आपके पास मान लो कि उसने चालीस हजार रुपए ले लिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट अगर उसने मान लो आपसे कह दिया पचास प्रतिशत का है, समय अगर उसने तीन साल का कहा, तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि सीआई आपका कितना आएगा, मेथड कौन होना चाहिए। तीन साल की बात है तो तीन तीन एक वाला होना चाहिए और सबके कमेंट आने चाहिए कि क्या आंसर आने वाला है। इसी तरीके के शानदार ट्रिक्स, ऐसे ट्रिक, ऐसे कॉन्सेप्ट जिससे हम ऑप्शन से ही क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, वो सभी चीज मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं अपने मैथ के फाउंडेशन बैच में। और ये बड़ा बढ़िया मौका भी है कि हम सभी कोर्सेज पे 60% तक डिस्काउंट दे रहे हैं आपको अगर कूपन कोड होली 60 लगाते हैं तो। मैथ का फाउंडेशन बैच एक हजार से आपके लिए सिर्फ 399 आएगा, ये 875 से 350 आएगा। GS foundation, English foundation 360 batch, अंतिम पड़ाव का वीओडी बैच, सब कुछ आपके लिए एक जबरदस्त डिस्काउंट पे चल रहा है और इसके लिए आपको कूपन कोड लगाना है होली 60। जरूर ज्वाइन करिए batches, one of the best होगा, शानदार होगा। और इस वीडियो में देखिए कि हम आखिर कैसे बैचेस से जुड़ पाएंगे, कैसे समझ पाएंगे। Thank you so much. नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? विश्वास और आशा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी बच्चों का। कैसे हैं आप सभी? तो फाइनली होली की जो छुट्टियां वो खत्म हो चुकी है और आप सभी के लिए सभी कोर्सेज पे भी डिस्काउंट की जो छुट्टियां वो खत्म हो चुकी हैं। आज आखिरी दिन है और सभी कोर्सेज को जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए अगर आपने नहीं करा है। और इस सभी कोर्सेज पे आपको 60% का फ्लैट डिस्काउंट मिल रहा है, सिर्फ कूपन कोड होली 60 लगाना। एक बार पूरा कोर्स ध्यान से देख लीजिए कि कौन कौन से कोर्सेज उसका क्या क्या फायदे हैं। सबसे पहले मैथ फाउंडेशन है, सभी एग्जाम्स के लिए एसएससी, रेलवे, बैंकिंग कोई भी तैयारी कर रहे हैं, पूरा फाउंडेशन आपको बेसिक से एडवांस तक का कराया जाएगा। प्राइस इसकी थी एक हजार रुपए, लेकिन इसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ जो पे करना वो 400 करना, क्योंकि आपके लिए 60% का डिस्काउंट है। कूपन कोड आपके पास होली 60 दिख रहा है। दूसरा है जीएस फाउंडेशन, पूरा जीएस आपको कराया जाएगा सभी एग्जाम्स के लिए। सेम आपके लिए 875 था, लेकिन 60% पे 350 पड़ा। और इंग्लिश फाउंडेशन, एसएससी की परीक्षा एकदम सर पर आ चुकी है, सीजीएल भी है, सीएचएसएल भी है, सभी परीक्षाएं English foundation batch Naveen sir लेकर आ रहे हैं बड़ी बेहतरीन तरीके से आपके लिए। इसकी प्राइस भी आफ्टर डिस्काउंट आपको 350 पड़ेगा। फिर आपके लिए 360 एडवांस मैथ का बैच, प्रैक्टिस बैच है आपके लिए, क्वेश्चंस के बैच है, जबरदस्त बैच है, ये भी आपको मिलेगा 200 में फिफ्टी सिक्सटी परसेंट के डिस्काउंट के साथ। अंतिम पड़ाव का वीओडी बैच, अंतिम पड़ाव one of the most famous batch था, हमने उसका वीओडी बैच निकाला, ये आपको बहुत सस्ते में सिर्फ दो सौ में मिल रहे होंगे। डीएनए, पुष्पा और आपके लिए सिर्फ 120 में मिल रहे हैं। ये आपके लिए सारे बैचेज है जो कि ऑफर पे अभी आप इनको अवेलेबल कर सकते हैं इन सारे प्राइजेस पे 60% के डिस्काउंट के साथ। आज आखिरी दिन है, ध्यान रखिएगा। इसके लिए आपको कूपन कोड होली 60 लगाना, लेकिन कैसे करना है एक बार छोटी सी वीडियो में पूरा ध्यान से समझिएगा। MD Classes OFFICIAL ऐप को डाउनलोड करिएगा, रजिस्ट्रेशन अपना वहां पे जरूर कर लीजिएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद कोई भी कोर्सेज आपको जो होंगे वो हमारे के पेड कोर्सेज वाले सेक्शन में आपको दिखेंगे। आपको कूपन कोड लगाने के लिए भी ज्यादा कुछ नहीं करना। मान लीजिए आपके पास पहला ही बैच है जो वो ज्वाइन करना, मैथ का फाउंडेशन, बाय now पे आपको क्लिक कर लेना है, कूपन कोड आ जाएगा। ध्यान क्या रखना है, होली 60 आपको कूपन कोड लगाना है, H O L I Holi 60, Holi 60 लगाएंगे, फ्लैट 60% ऑफ हो जाएगा और आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो जल्दी करिए, आज ऑफर का आखिरी दिन है, तुरंत जुड़ जाए MD CLASSES OFFICIAL app के बेहतरीन CLASSES के साथ। सारे फाउंडेशन 28 मार्च से शुरू होंगे, 360 बैच आज से शुरू हो रहा है, ज्वाइन कर लीजिए और तुरंत CLASSES को करिए। Thank you so much, good night, और इस पूरी क्लास को जरूर देखिएगा। Thank you so much guys.